नमस्कार दोस्तों, welcome to StudyIQ Judiciary। दोस्तों आज के अपने इस सेशन में हम बात करेंगे article 19 की, जो कि one of the most important fundamental rights है। आपने सुना होगा कि तीन इंपॉर्टेंट फंडामेंटल राइट्स जो कि एक गोल्डन ट्रायंगल बनाते हैं, उनमें article 14, article 19 और article 21 को गिना जाता है। तो इसी से आप इसकी अहमियत का अंदाज़ा लगा सकते हैं। इस आर्टिकल में हमें छः इंपॉर्टेंट फ्रीडम्स दिए गए हैं, जिसमें freedom of speech and expression हो गया, freedom to move anywhere in the country हो गया, freedom to settle anywhere in the country हो गया। इस तरह के छह फ्रीडम्स की बात की गई है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये जो फ्रीडम्स हमें दिए गए हैं ये अनलिमिटेड फ्रीडम्स नहीं हैं, ये रिस्ट्रिक्टेड फ्रीडम्स है, जहां पर कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई हैं। आज के अपने इस सेशन में हम उन सभी पहलुओं पर चर्चा करेंगे और देखेंगे article 19 से जुड़े हुए Case Laws भी। एक और इंपॉर्टेंट बात मैं यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ, वो ये कि article 19 का स्कोप जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने और वेरियस हाई कोर्ट्स ने इस पूरे आर्टिकल पर काफ़ी सारी प्रोनाउंसमेंट्स दी हैं, जिसकी बदौलत इस आर्टिकल का जो स्कोप है, जो दायरा है, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों कि अगर आपने अभी तक StudyIQ Judiciary को Subscribe नहीं किया तो फटाफट से कर लीजिए, ताकि आपकी Judiciary की या फिर आपकी क्लैट की जो जर्नी है वो और ज़्यादा सुगम हो सके। चलिए अब शुरुआत करते हैं। देखिए, हमारे फंडामेंटल राइट्स लाए गए थे कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ बेसिक ऑब्जेक्टिव्स को सॉर्ट करने के लिए, जो कि हमारे प्रियम्बल में भी दिए गए हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमारे प्रियम्बल में दिए गए हैं कुछ एस्पिरेशंस, जैसे कि we want to achieve liberty for our people, we want to achieve fraternity for our people. अब इन ऑब्जेक्टिव्स को अगर पूरा करना चाहते हैं तो उनमें आप article 19 में दिए गए अधिकारों को मिस कर ही नहीं सकते, ऐसा हमें लेकर चलना होगा। इसी तरह से state of West Bengal versus Subodh Gopal Subodh Gopal Bose 1954 में कहा गया था ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा that these freedoms जो कि article 19 में दिए गए हैं are the natural right inherent in the status of a citizen. So आपको ये फ्रीडम्स जो है आपके बीइंग अ सिटीजन आपके नेचुरल राइट में ही इनहेरेंट है और वही यहाँ पर इंश्योर किए गए हैं article 19 के द्वारा। चलिए, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस जैसे कि मैंने आपको कहा कि इसमें लगाई गई हैं और वो भी article 19 में ही लगा दी गई हैं, उसी में प्रोवाइड कर दी गई हैं। एक और चीज हमें यहाँ पर समझनी चाहिए कि जो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस article 19 में दी गई हैं उन्हीं के द्वारा इस अधिकारों को, इन अधिकारों को रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है। उन रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस के बाहर जाकर आप कोई और नई रिस्ट्रिक्शन इन अधिकारों पर नहीं लगा सकते हैं। क्लॉज 2 से लेकर क्लॉज 6 में जो है वो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई हैं। अब रीजनेबल क्या होता है वो भी चलिए हम बात करेंगे। चलिए अब सबसे पहले एक नजर डाल लेते हैं article 19 पे। Article 19 clause 1, clause 2, 3, 4, 5, 6 इन सभी पे देख लेते हैं।
सो article 19 का जो क्लॉज 1 है वो हमारे लिए सबसे अहम हो जाता है, क्योंकि जो हम सिक्स फंडामेंटल राइट्स की बात कर रहे हैं वो सभी के सभी सिक्स फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो article 19 क्लॉज 1 में ही दे दिए गए हैं। इसमें सबसे जो पहले हमें दिया है freedom of speech and expression है, दूसरा है to assemble peacefully and without arms, तीसरा है टू फॉर्म एसोसिएशन और यूनियंस, चौथा है to move freely throughout the territory of India, पांचवा है to reside and settle in any part of the territory of India, छठवां जो था वो हमारा राइट टू प्रॉपर्टी था जो कि ओमिट कर दिया गया है, जिसे बाद में हटा दिया गया था, एंड सातवां है to practice any profession और to carry on any occupation, trade और बिजनेस। सो ये छह बेसिक राइट्स हैं जो हमें फ्रीडम्स मिले हैं article 19 क्लॉज 1 में ही। article 19 क्लॉज 2 में हमें यहाँ पे शुरुआत हो जाती है किस चीज़ की, यहाँ शुरुआत हो जाती है कुछ रिस्ट्रिक्शंस की। फॉर एग्जाम्पल article 19 क्लॉज 1 का जो सब क्लॉज ए था उसके ऊपर जो रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई हैं वो क्लॉज 2 में लगाई गई हैं। इसी तरह से आप यहाँ पर देखेंगे कि जो रिस्ट्रिक्शंस हैं वो आगे बढ़ती जाती हैं। सो article 19 क्लॉज 2 क्या कहता है कि क्लॉज सब क्लॉज ए में जो हमें अधिकार मिला है that is freedom of speech and expression, उस पर कुछ रिस्ट्रिक्शंस रहेंगी जिनको आज हम अपने इसी सेशन में डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसी तरह से आप सब क्लॉज बी जो हमने अभी देखा, कौन सा था sub clause B, freedom to assemble peacefully and without arms, उसके ऊपर जो रिस्ट्रिक्शंस हैं वो क्लॉज थ्री में लगा दी गई। इसी तरह से आप क्लॉज 4 देखते हैं जो कि सब क्लॉज सी में दिए गए हमारे freedom of forming association and union पे रिस्ट्रिक्शंस लगाता है। एंड इसी तरह से आप देखेंगे कि article 19 क्लॉज 5 जो है वो sub clause D and E में दिए गए अधिकारों पर जो है वो रिस्ट्रिक्शन लगाता है। सो डी एंड ई में क्या है, that is freedom to move freely throughout the country and freedom to settle anywhere in the country. इस पे जो रिस्ट्रिक्शन लगाई गई है कहां लगाई गई है, क्लॉज 5 में लगाई गई है। क्लॉज 6 जो है वो कॉम्प्रिहेंसिवली कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाता है सब क्लॉज जी पे। सब क्लॉज जी क्या कहता है, हमने अभी देखा, that is to practice any profession और to carry out any occupation etcetera. So ये article 19 को एक बार हमने ओवरव्यू ले लिया और अब हम जो है article 19 को थोड़ा सा डिटेल में बात करेंगे। सो, सबसे पहले article 19 क्लॉज 1 का सब क्लॉज ए उठाते हैं और उसी पर आज हम डिटेल में चर्चा करेंगे। इस आर्टिकल के ऊपर वन ऑफ द, आप कह सकते हैं कि one of the most discussed articles in the honourable Supreme Court and various high courts है और सबसे ज्यादा प्रोनाउंसमेंट्स इस पे आती हैं और इसका जो स्कोप है वो काफी ज्यादा बड़ा हो चुका है। सो अलग अलग पहलू आज हमें यहाँ पर देखने को मिलेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें article 19 clause 1 sub clause A की, क्या कहता है, freedom of speech and expression हमें यहाँ पर देता है। Now freedom of speech and expression की रिक्वायरमेंट क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या अचीव करना चाहता है ये पूरा का पूरा क्लॉज, तो हमें देखने को मिलता है कि सबसे पहली जो रिक्वायरमेंट है वो है सोसाइटल गुड की, freedom of speech and expression as to opinion और आइडियाज विदाउट हिंड्रेंस, यानी कि अगर हम चाहते हैं कि हमारी सोसाइटी ऐसी हो जहां पर हर कोई अपने ओपिनियंस को, अपने एक्सप्रेशन को विदाउट एनी हिंड्रेंस सबके सामने रख सके, तो article 19 का ये जो सब क्लॉज है वो बहुत ज़रूरी है। इंडिविजुअल डेवलपमेंट भी यहाँ पर एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है, बिकॉज जब तक आपके पास अभिव्यक्ति की आज़ादी नहीं है, आपके पास ज्ञान लेने की भी आज़ादी नहीं है, because you can't even ask questions. जब तक आप अपने सवाल नहीं पूछोगे तब तक आपका ज्ञान कैसे वर्धन होगा, आप अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाओगे तो आपकी डेवलपमेंट भी नहीं होगी। तीसरा क्या है, इंश्योर डेमोक्रेटिक वैल्यूज। अब देखिए डेमोक्रेसी का जो सबसे अहम पहलू होता है वो है government of the people, for the people and by the people. Now इसमें पीपल्स पार्टिसिपेशन सबसे अहम रोल निभाती है। अब गवर्नमेंट डेमोक्रेसी में सबसे बड़ी बात यही होती है कि जो आप सरकार की अच्छी नीतियां हैं उनकी प्रेज कर सकें, जो बुरी नीतियां हैं या जो पीपल के फेवर में नहीं जाती हैं उन्हें आप क्रिटिसाइज करें। इस चीज़ की आज़ादी आपको होनी चाहिए और वो किससे मिलती है, इसी सब क्लॉज से मिलती है। इसी तरह से प्लूरलिज्म को सेफगार्ड करना। देखिए हम कहते हैं कि भारत एक डाइवर्स कंट्री है। डाइवर्स कंट्री होने का मतलब यहाँ पे अनेकों कल्चर्स हैं, अनेकों लैंग्वेजेस बोलने वाले लोग हैं, अनेकों रेसेस के, अनेकों धर्मों के लोग हैं, एंड यही डाइवर्सिटी हमारी एक ताकत भी है। इसे भी बचाने के लिए freedom of speech and expression हमें देना ज़रूरी है, ताकि हर वर्ग का व्यक्ति अपने अधिकारों का इस्तेमाल कर सके, अपने विचारों को सबके सामने रख सके, और उनके विचारों को रखने का पर्पस हो सकता है कि सर्वाइवल हो, हो सकता है कि ग्रोथ एंड डेवलपमेंट हो, तो वो यहाँ पर ज़रूरी हो जाता है। नाउ एक चीज और, जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में ही कही कि article 19 clause 1 sub clause A जो है, जो कि हमें freedom of speech and expression देता है, वो हमारे प्रियम्बल में दिए गए जो अधिकार हैं या जो एस्पिरेशंस हैं, that is liberty of thought and expression को ही यहाँ पे मैनिफेस्ट करता है। हमने प्रियम्बल में देखा कि liberty of thought and expression देने की बात की गई है, एक एस्पिरेशन है, उसी को मैनिफेस्ट करता है हमारा ये clause A. The freedom of speech and expression is regarded as a primary condition of liberty. वो जो लिबर्टी है, आपकी लिबर्टी अधूरी रह जाती है अगर आप अपने विचारों को खुल के नहीं रख सकते हैं। It is one of the vital fundamental liberties guaranteed against the state's suppression. So again कई सारे Case Laws हो चुके हैं जहां पर हमारी आवाज को दबाने की तरफ भी इशारा किया गया, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया, बिकॉज अगेन यही माना जाता है कि स्टेट सप्रेशन के खिलाफ भी आपको बोलने का अधिकार है, बिकॉज इट इज डेमोक्रेसी. अगर ये अधिकार ना हो तो वो क्या हो जाएगा, डेमोक्रेसी से धीरे धीरे डिक्टेटरशिप की तरफ चला जाएगा।
The right is available. अच्छा, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है कि सिटीजन्स ऑफ इंडिया के पास ही अधिकार अवेलेबल है, नॉन सिटीजन्स के पास ये अधिकार नहीं अवेलेबल है। अगेन क्यों? क्योंकि आप नहीं चाहते कि विदेश से कोई व्यक्ति आकर आपके यहाँ पर प्रोपागेंडा शुरू करे, आपके देश को बुरा बोलना शुरू करे और अपने देश को आपके देश के कंपैरिजन में हायर दिखाने की कोशिश करे फॉर सेल्फ इंटरेस्ट। तो इस वजह से हमने यहाँ पर ये जो अधिकार सिर्फ इंडियन सिटीजन्स के पास ही रखा है। It is the right to express one's opinion freely, devoid of distress और through oral, written, electronic broadcasting and press. देखिए, मैंने आपको कहा कि एक्सप्रेशन एक बहुत ही वाइड टर्म है। अब एक्सप्रेशन का मतलब क्या होता है? Freedom of speech and expression दो शब्द है ना। स्पीच का तो मतलब बिल्कुल सिंपल है कि बोलकर अपने जो विचार हैं उन्हें अभिव्यक्त करना। एक्सप्रेशन में क्या आ जाता है? एक्सप्रेशन में आपके साइंस भी आ जाते हैं, आपके लेट्स से बॉडी लैंग्वेज भी आ जाती है, आपके एक्शंस भी आ जाते हैं। अब एक्सप्रेस करने का या अपने विचारों को अभिव्यक्त करने का माध्यम क्या होगा, उसके ऊपर प्रकाश डाला गया है और बताया गया है कि एक्सप्रेशन जो है वो किसी भी माध्यम से हो सकता है। आप ब्रॉडकास्ट कर सकते हो, आप प्रेस का सहारा ले सकते हो, आप यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का सहारा ले सकते हो, रिटर्न में आप अपने थॉट्स को एक्सप्रेस कर सकते हो। नाउ वाइड कॉनोटेशन इसलिए यहाँ पे लिखा गया है क्योंकि इसके बहुत सारे Case Laws हम अभी देखने वाले हैं, जैसे कि फ्रीडम ऑफ प्रेस भी इसी freedom of speech and expression में आ गया, इससे जुड़ा हुआ Case Law हम देखेंगे। साथ ही में हम देखेंगे फ्रीडम ऑफ कमर्शियल स्पीच को भी इस अधिकार में इंक्लूड किया गया है, उससे जुड़ा हुआ Case Law भी देखेंगे। राइट टू ब्रॉडकास्ट भी इसी अधिकार में आ जाता है, राइट टू ऑब्टेन इंफॉर्मेशन भी इसी अधिकार का एक हिस्सा माना गया, that is freedom of speech का एंड एक्सप्रेशन का एक हिस्सा माना गया है। राइट टू क्रिटिसाइज भी इसी का हिस्सा है, इसी इसी तरह से right to expression beyond the national boundaries भी इसी का हिस्सा है और इसको हम डिटेल में डिस्कस भी करेंगे अभी। And right not to speak यानी कि राइट टू साइलेंस भी freedom of speech and expression का ही हिस्सा है। अब ये सारे हम जो है पहलू इन पर अभी एक एक करके Case Law डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि किन किन केसेस में इन सभी जो एस्पेक्ट्स हैं इन्हें article 19(1) क्लॉज ए में इसे इंक्लूड इंक्लूड किया गया है। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Maneka Gandhi versus Union of India. हम सब जानते हैं कि एक बहुत ही लैंडमार्क केस था भारत के इतिहास में, एंड इस केस में ये बात कही गई थी that freedom of speech and expression जो है वो it is inclusive of the right of a citizen to gather information and to exchange thought with others not only in India but in the foreign land as well. यानी कि जो आपका freedom of speech and expression है वो केवल भारत की सीमाओं तक लिमिटेड नहीं है या भारत इस पे या ज्योग्राफिकल लिमिटेशन इस पे नहीं लगाई जा सकती हैं। ये एक ऐसा अधिकार है जो कि विदेशों में भी आप अपने freedom of speech and expression को अभिव्यक्त कर सकते हो, वहां से आप इंफॉर्मेशन गैदर कर सकते हो, वहां पर जाकर अपने विचारों को अभिव्यक्त कर सकते हो, वो भी इसी में आएगा।
Freedom of press तो जैसे कि एक बहुत ही चर्चित अधिकार है। अब ना हम सब जानते हैं कि डेमोक्रेसी का जो फोर्थ पिलर होता है वो प्रेस होती है या वो जो है मीडिया ही होता है। ऐसे में डेमोक्रेसी को थ्राइव करने के लिए जो हमारा प्रेस है उसका अधिकार हमारे पास होना जरूरी है। So freedom of speech includes right to propagate one's views through print media or any other communication channel, be it radio or television, subject to reasonable restrictions. Of course जो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस हैं उनके विरुद्ध जाकर आप अपना freedom of speech and expression इस्तेमाल नहीं कर सकते। नाउ इसी में लिखा है that there is no special or specific reference to freedom of press in Indian Constitution. Now जैसे कि हमने अभी कहा कि Judiciary की ये प्रोनाउंसमेंट है, Judiciary की इंटरप्रिटेशन है freedom of speech and expression की, कि उन्होंने फ्रीडम ऑफ प्रेस को इसका अधिकार बनाया। संविधान में कहीं पे भी नहीं लिखा है कि ये एक फंडामेंटल राइट है। The word expression covers the press. So जैसे कि हमने अभी कहा कि freedom of speech and expression, speech is a limited word but expression is a very wide term. उसी में एक्सप्रेशन में ही यहाँ आ जाता है क्या, प्रेस। एंड कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड में तो ये ब्लॉग्स को और वेबसाइट्स को भी कवर करता है। Bennett Coleman versus Union of India 1972 का बहुत इंपॉर्टेंट केस था, कुछ ऐसा ही केस था। उसमें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा that freedom of press personifies the person's right to free speech and expression. साथ ही में ये कहा गया that freedom of press is both qualitative as well as quantitative. Now ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो इस तरह से कि आप ना तो प्रेस के ऊपर ये पाबंदी लगा सकते हो कि कहां कहां पे प्रेस को सर्कुलेट किया जाएगा, यानी कि क्वांटिटी आप तय नहीं कर सकते, और ना ही क्वालिटी, यानी कि क्या बोला जाएगा क्या नहीं बोला जाएगा प्रेस में, वो भी सरकार नहीं तय करेगी। But yes, subject to reasonable restrictions तो होगा ही, जो कि article 19 क्लॉज 2 में दिया गया है। सो बोथ सर्कुलेशन कहां कहां होगा मैगजीन या न्यूज़पेपर का, एंड उसका कंटेंट क्या होगा, इसके ऊपर अनरीजनेबल रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाई जा सकती है। Ramesh Thapar versus state of Madras, ये बहुत ही important and one of the earliest cases है सुप्रीम कोर्ट का, जो कि इसी मुद्दे पर बात करता है, जिसमें freedom of press as a fundamental right of freedom of speech and expression जो है वो डिक्लेयर किया गया था। ऑनरेबल यहाँ पर जस्टिस पतंजलि शास्त्री की यहाँ पर एक स्टेटमेंट है, क्या, freedom of speech and of press lay at the foundation of all the democratic organizations, for without free political discussion no public education so uh, essential for the uh, proper functioning of the process of government is possible. So यहाँ पर ये बात स्पष्ट कर दी गई कि देखिए एजुकेशन के लिए भी freedom of speech and expression और उसके तहत प्रेस का जो अधिकार है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसके बिना डेमोक्रेसी चल ही नहीं सकती।
चलिए now Indian Express versus Union of India 1985 का केस है। इसमें क्या बात हुई? The court held that press plays a very momentous role in the democratic machinery. It is the duty of judiciary for to uphold the freedom of press and invalidate all the laws and administrative actions that do away or attempt to do away that freedom. So यहाँ पर ड्यूटी ऑफ judiciary भी तय कर दी गई और इसमें कुछ और बातें कही गई कि फ्रीडम ऑफ प्रेस में क्या क्या आ जाता है। इसमें बताया गया कि फ्रीडम ऑफ प्रेस में पब्लिकेशन का अधिकार आ गया, सर्कुलेशन का अधिकार आ गया and against pre censorship. So हम सब जानते हैं कि ब्रिटिशर्स के टाइम में जो आ, आ, उनकी प्रेस नीति होती थी वो क्या होती थी, मोस्ट ऑफ the laws में यही होता था कि प्री सेंसरशिप होता था और आपको एक कॉपी भेजनी रहती थी सरकार को, उस कॉपी को आप प्रिंट करके सर्कुलेट करने से पहले ही सरकार को भेजते थे, उसके बाद वहां से क्लैरिफिकेशन मिलने के बाद या वहां से क्लैरिटी मिलने के बाद आप जो है उस कॉपी को प्रिंट करते थे। अब वो यहाँ पर जो है उसके ऊपर रोक लगाई गई और वो यहाँ पर कहा गया कि ऐसा नहीं पॉसिबल है आफ्टर we got freedom. चलिए, freedom of कमर्शियल स्पीच। अब कमर्शियल स्पीच का क्या मतलब है? देखिए भाई, कमर्शियल स्पीच का क्या मतलब है, हमारी एडवर्टाइजमेंट जो इंडस्ट्री है वो इसी मुद्दे पर काम करती है या वो कमर्शियल स्पीच का ही एक बहुत अहम एग्जाम्पल आप कह सकते हैं। नाउ इसमें क्या बात है वो समझ लेते हैं। कहता public at large are benefited by the information made available through the advertisements. अगर एडवर्टाइजमेंट्स ना हो तो हमें प्रोडक्ट्स की जानकारी ना मिले, हमें दवाइयों की जानकारी ना मिले, हमें अपने जो भी रोजमर्रा की चीजें हैं उनकी जानकारी ना मिले, हमें ये ना पता हो कि मार्केट में हमारे पास क्वालिटी है, चॉइस है, और जब तक चॉइस का हमें नहीं पता होगा तो हम फ्री फील करेंगे नहीं। It will be like a monopolistic situation. So ये बात यहां पर कवर की गई और कहा गया that in a democratic economy an undisturbed flow of commercial information is pertinent. So democratic economy में फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन जो कि अनडिस्टर्ब्ड होना चाहिए वो पर्टिनेंट है, जरूरी है। Now Tata Press Limited versus Mahanagar Telephone Limited में इसी से जुड़ी हुई कुछ बातें कही गई। क्या बात कही गई? इसमें कहा गया कि कमर्शियल एडवर्टाइजमेंट और कमर्शियल स्पीच जो है वो भी freedom of speech and expression का हिस्सा है। सो ये बेसिकली Case Law है जो कि कमर्शियल स्पीच को भी freedom of speech and expression का हिस्सा बनाता है। और ये कहा गया कि इसके ऊपर भी केवल वही रिस्ट्रिक्शंस लागू होंगी जो कि लिमिटेशन दी गई है article 19 क्लॉज 2 में। It was also held that advertising, which is no more than a commercial tra- uh, transaction, is nonetheless dissemination of information regarding the product advertised. चलिए राइट टू ब्रॉडकास्ट की बात करते हैं। राइट टू ब्रॉडकास्ट का क्या सिस्टम रहता है या क्या मतलब होता है वो हम यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए, ब्रॉडकास्टिंग की जो टेक्निक है वो विद टेक्नोलॉजी हमारे पास आई है। पहले प्रेस होती थी, over the period of time broadcasting की टेक्नोलॉजीज आती गई और उसी के साथ साथ हमारे freedom of speech and expression को भी एक इवोल्यूशन देखने को मिलता है। वही मैंने यहाँ पे लिखा है that evolved with the progress of technology and includes all the means of expression and communication.
इसमें इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी आ गया एंड ब्रॉडकास्ट मीडिया भी आ गया। Now Odyssey communication private limited versus Lok Vigyan Sangathan, Lok Vigyan Sangathan में यहाँ पर क्या बात कही गई, चलिए देख लेते हैं। बेसिकली इस पूरे एपिसोड में या इस पूरे Case Law में क्या हुआ था, इस पूरे Case Law में citizens right to exhibit films को यहाँ पे चैलेंज किया गया था। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि दूरदर्शन जो कि एक स्टेट रन चैनल है, इस पर कोई भी सिटीजन अपनी फिल्म्स जो है वो दिखा सकता है, is a part of fundamental right guaranteed under article 19(1)(a। इसमें यह कहा गया था पिटिशनर की तरफ से कि एक उस समय एक, एक सीरीज थी, एक सीरियल था दैट इज होनी अनहोनी, उसे बैन करने की बात की गई थी कि ये एक सुपरस्टिशियस सीरियल है और सुपरस्टिशंस को प्रमोट करता है। But at the same time जो पिटिशनर था वो कोई एविडेंस नहीं लेकर आ पाया था जिसके बेसिस पे ये प्रूव हो सके और इसे रिस्ट्रिक्शंस के दायरे में लाया जा सके। अब एक और इंपॉर्टेंट पहलू हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे दोस्तों, वो है राइट टू इंफॉर्मेशन का। देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि right to freedom of speech and expression में ही राइट टू इंफॉर्मेशन हमें मिला हुआ है। कैसे? देखिए, जब तक मुझे ये पता नहीं होगा कि इस किसी भी विषय के बारे में जानकारी नहीं होगी, उस विषय के बारे में मैं अपने ओपिनियंस नहीं बना पाऊंगा। ओपिनियंस नहीं बना पाऊंगा तो ओपिनियंस एक्सप्रेस भी कैसे कर पाऊंगा। इसीलिए राइट टू इंफॉर्मेशन हमें इसी का हिस्सा बना दिया गया। सो, यहाँ पर बेशक वो आप अपनी गवर्नमेंट हो, आपका कोई प्रोडक्ट हो, कोई मार्केट का प्रोडक्ट हो, ये सारी जो चीजें हैं इनके बारे में आपको इंफॉर्मेशन मिलना चाहिए, चाहे आपका एज अ वोटर अधिकार हो वो उसके बारे में भी, जिसको आप वोट देना चाहते हैं, वो कैंडिडेट जो चुनाव में खड़े हैं उनके बारे में भी इंफॉर्मेशन मिलना जरूरी है। और इसीलिए जो राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2005 आया वो इसी आर्टिकल को मैनिफेस्ट करता है। Article 19 clause 1 sub clause A को ही मैनिफेस्ट करता है right to information act 2005। Now state of UP versus Raj Narayan में भी ये बात कही गई थी that India being a democratic state, citizens के पास ये अधिकार है कि उनका जो जो पैसा है, उनका जो पॉलिटिशियनर, जो उनका पॉलिटिशियन है वो उनके पैसे को किस तरह से स्पेंड कर रहा है और जो स्टेट मशीनरी है उसका किस तरह से इस्तेमाल किया जा रहा है, ये अधिकार है। सो राइट टू इंफॉर्मेशन के बारे में यहाँ पर 1975 में भी इस बात के ऊपर सहमति जताई गई थी। Union of India versus association of democratic reforms ADR 2002 का केस है। इसमें क्या कहा गया? That one sided information, disinformation, misinformation and non information all equally create a uninformed citizenry which makes democracy a farce. So ये आप गलत इंफॉर्मेशन भी अगर आप दे रहे हो, ये भी आपके मौलिक अधिकारों का हनन है। अगर आपको गलत इंफॉर्मेशन दी जा रही है तो freedom of speech and expression का ही हनन है। गलत इंफॉर्मेशन के साथ minimum information, disinformation, misinformation, ये सारा जो है आपके अधिकारों का हनन करता है। Freedom of speech and expression is inclusive of right to impart and receive information which includes freedom to hold opinion. So वो है राइट टू क्रिटिसाइज। देखिए, Freedom of speech and expression जो है वो क्रिटिसाइज को करने क्रिटिसाइज करने का भी जो है अधिकार आपको देता है, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि आपके पास ओपिनियन बनाने का अधिकार है। आपको कोई चीज़ पसंद नहीं आ रही है तो आप उसे क्रिटिसाइज भी कर सकते हैं, वो भी यहाँ पर इंक्लूड किया गया है। खास करके जो आपकी गवर्नमेंट की पॉलिसीज हैं उन्हें कंडेम करने का अधिकार आपको मिला है। साथ ही में राइट टू साइलेंस का अधिकार भी आपके पास है right to freedom of speech and expression में। ये बात कही गई थी Bijoy Emmanuel versus state of Kerala में, जहां पर कुछ लड़कों ने या कुछ बच्चों ने नेशनल एंथम गाने से मना कर दिया था। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि उनके रिलीजियस बिलीफ के आधार पर अगर उन्होंने नेशनल एंथम गाने से मना किया है तो वो इनके जो मौलिक अधिकार हैं उनमें कवर होता है। अगर रिलीजियस बिलीफ है that is a good enough reason जिसके बेसिस पर हम उन्हें अलाउ कर सकते हैं। और रिलीजियस बिलीफ पे अगर वो नेशनल एंथम गाने से मना कर रहे हैं that will not be covered under the disrespect of the national anthem. चलिए नाउ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस की हमने बात की, तो अब रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस के ऊपर भी थोड़ी सी नजर डाल लेते हैं। क्या क्या रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस जो हैं इस अधिकार के ऊपर यानी कि freedom of speech and expression के ऊपर लगाई गई हैं, चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो हमने कहा कि वो 19 क्लॉज 2 में कवर्ड है, जिसमें क्या क्या आ जाता है, sovereignty of integrity of India, यानी कि आप कुछ भी ऐसा बोल या एक्सप्रेस नहीं कर सकते जिससे हमारे देश की सोवरेनिटी या इंटीग्रिटी खतरे में आए, सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट खतरे में आए, friendly relations with the foreign states खतरे में आए, पब्लिक डिसऑर्डर हो या पब्लिक ऑर्डर खतरे में आए, पब्लिक मोरालिटी या डिसेंसी खतरे में आए, relation to contempt of court नहीं आप कर सकते, डेफेमेशन आप किसी की नहीं कर सकते, इंसाइटमेंट टू एन ऑफेंस नहीं कर सकते। अब आप यकीन मानिए कि इसमें से कई सारे सब क्लॉजेज जो हैं वो बाद में ऐड किए गए हैं, यानी कि अगर हम ये ग्राउंड्स की बात करें, ये जो भी यहाँ पर रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई हैं ये इनिशियली नहीं थी, इन्हें कई सारी जो है ये बाद में ऐड हुई हैं। So the above mentioned eight restrictions were embodied in the same way in the Constitution First uh, Amendment Bill 1951. So यहाँ पर जो रिस्ट्रिक्शंस हैं ये रीजनेबल होनी चाहिए, और इसमें ये भी कहा गया the harsher the restriction heavier is the onus upon the state to prove the reasonable restriction और रीजनेबलनेस ऑफ द रिस्ट्रिक्शन. अब S Rangarajan versus P Jagjivan Ram का ये केस है 1989 का। इस it was held by the Supreme Court that freedom guaranteed under 91A can be reasonable restricted only for the purpose mentioned in article 19 clause 2. So जैसे कि हमने अभी देखा कि 19 क्लॉज 2 में दी गई रिस्ट्रिक्शंस के बेसिस पर ही रिस्ट्रिक्शंस आपके ऊपर लगाई जा सकती हैं इस अधिकार पे। And these must be justified on the anvil of necessity and not of the quicksand of convenience और एक्सपीडियंसी। चलिए ना, एक और इंपॉर्टेंट यहाँ पर हमें बात करनी है वो है कि ये जो सारी की सारी रिस्ट्रिक्शंस हैं थोड़ा थोड़ा इन पे नजर डालेंगे, ज़्यादा इस पे हम गहराई में नहीं जाने की जरूरत। सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट्स, हम सब जानते हैं कि सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दा है। स्टेट के ऊपर कुछ नहीं है, किसी एक इंडिविजुअल के इंटरेस्ट को आपको स्टेट के इंटरेस्ट के ऊपर नहीं रखना है। तो आपको अगर हम बोलने की आज़ादी दे दें और आप कुछ ऐसा बोल दो जिससे सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट ही खतरे में आ जाए, तो स्टेट ही नहीं रहेगी तो इंडिविजुअल का रहना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए आपको यहाँ पर सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट को कर्टेल किया, आई मीन आपके freedom of speech and expression को कर्टेल किया गया इस ग्राउंड पे। And security of the state में पब्लिक ऑर्डर नहीं आ जाता है, इस चीज को समझकर चलें। सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट में क्या आ जाता है, ओनली सीरियस और aggravated form of public order या फॉर्म्स ऑफ पब्लिक डिसऑर्डर, जिसमें रिबेलियन आ गया, waging war against the state आ गया, इंसरेक्शन आ गया, and not ordinary breaches of public order. So कहीं पर एक व्यक्ति ने दूसरे व्यक्ति के साथ लड़ाई कर ली, वो यहाँ पर इसमें नहीं कवर्ड है। संतोष सिंह वर्सेस Delhi एडमिनिस्ट्रेशन 1973, इसमें भी कहा गया था that observe that an act of giving a speech which tend to overthrow the state can be made a publicly uh, can be made a punishable act. Friendly relations जो है वो भी अगेन क्योंकि हम ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड में रहते हैं, हमारे देश एक दूसरे पर डिपेंडेंट होते हैं, सो ये भी एक ग्राउंड बना दिया गया कि आप कुछ भी इस तरह से आप एक्सप्रेशन नहीं कर सकते जिससे भारत के रिश्ते दूसरे देशों के साथ बिगड़ते हों। इसको आप यहाँ पर क्रिटिसाइज भी करते हैं, बिकॉज क्रिटिसाइज इसलिए कर दिया गया क्योंकि कई बार यहाँ पर जो है इस ग्राउंड को इसलिए क्रिटिसाइज किया गया कि जो आप एक क्रिटिसिज्म करना चाहते हो बेसिकली जो पब्लिक पॉलिसी है, जो हमारी इंटरनेशनल पॉलिसी है, उसका अगर आप क्रिटिसिज्म करना चाहो, फॉरेन पॉलिसी का क्रिटिसिज्म करना चाहो, उसके ऊपर ये एक काइंड ऑफ रिस्ट्रिक्शन के रूप में काम करता है। फिर बात आती है जी पब्लिक ऑर्डर की। अब पब्लिक ऑर्डर का ये जो ग्राउंड था ये फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के बाद ही इसे इसमें लाया गया और इसमें कहा गया कि आप कुछ भी ऐसा नहीं कर सकते या ऐसा एक्सप्रेस नहीं कर सकते जिससे आ, हमारे समाज की शांति भंग होती हो, हमारे समाज में एक जो है क्राइम के चांसेस बढ़ते हों। चलिए, so mere criticism of the government does not imply disturbing the public order, ये भी यहाँ पर एक्सप्रेस कर दिया गया। चलिए, डिसेंसी एंड मॉरलिटी, तो यहाँ पर हम सब जानते हैं कि भाई आजकल एक बहुत ही इम्पोर्ट एक बहुत ही फेमस बॉलीवुड एक्टर हैं जो कि ऑलरेडी इस पूरे केस में उलझे हुए हैं, उनके ऊपर भी सेक्शन 292 का अपराध करने का उनके ऊपर भी जो है आरोप लगा है। नाउ डिसेंसी एंड मॉरलिटी भी जो है वो भी इसी का एक ग्राउंड है, एक रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है। आप यहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं कर सकते हैं या ऐसा बोल नहीं सकते हैं बेसिकली जो कि डिसेंसी की हदों को क्रॉस करता हो। जिस तरह से हमने अभी देखा कि जो बॉलीवुड एक्टर हैं उन्होंने बिना कपड़ों के फोटोग्राफ्स खिंचवाई। नाउ ऐसे में उन्होंने अपना एक्सप्रेशन किया है, वो एक एक्सप्रेशन का फॉर्म है। एक्शन से हमने अभी कहा था कि एक्सप्रेशन होता है, पर at the same time decency and morality को उन्होंने जो है इंडिया के हिसाब से चैलेंज किया या उसकी लिमिट्स को क्रॉस किया, और उसी को मद्देनजर रखते हुए आईपीसी 292 के तहत उनके ऊपर केस दर्ज किया गया। ना जैसे कि हम सब जानते हैं कि इन ग्राउंड्स को लागू करने के लिए कानून बनाया जा सकता है, तो उसकी मैनिफेस्टेशन आप देख सकते हैं। इसकी manifestation at least article section 292 and 294 294 IPC में हमें देखने को मिलती है।
चलिए, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के ऊपर भी यहाँ पर पाबंदी है, आप इस पूरे, अ, स्लाइड को पढ़ लीजिएगा एंड इसमें कुछ ज़्यादा एक्सप्लेन करने का नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पर इसको एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। इसके अलावा indirect tax practitioners association versus R K Jain का ये इंपॉर्टेंट केस है। इसमें क्या कहा गया है चलिए देख लेते हैं। कहते हैं जी truth based on the fact should be allowed as a valid defence in court if courts are asked to decide the contempt proceeding relating to contempt proceeding. So यहां पर यह कहा गया है कि फैक्ट्स के बेसिस पर अगर आप कुछ सच्चाई बोल रहे हो वहां पर इसे कंटेम्प्ट नहीं समझा जाना चाहिए। डिफेमेशन अगेन हम सब जानते हैं कि आरटी सेक्शन 499 एंड 500 आईपीसी में ये कवर्ड है ऑफेंस, एंड डिफेमेशन भी यहाँ पर एक ग्राउंड बनाया गया है। डिफेमेशन के बेसिस पर भी आप यहाँ पर जो है किसी के, आपको इतना अधिकार नहीं है freedom of speech and expression का कि आप किसी को डिफेम करना ही शुरू कर दीजिए। फिर इसमें एक इंपॉर्टेंट Case Law भी है, printers Mysore versus association assistant commissioner law. तो यहाँ पर इसमें क्या कहा गया था, court observe that the press is also subject to defamation law. So ये इंपॉर्टेंट लाइन है कि जो प्रेस है उनके ऊपर भी डेफेमेशन लॉ जो है वो लागू होगा। साथ ही में यहाँ पर जो फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट के तहत एक और ग्राउंड डाला गया था वो है क्या कि आप कुछ भी ऐसा freedom of speech and expression enjoy नहीं करते हो जिससे ऑफेंस यहाँ पर इंसाइट होता हो। ऑलराइट, सो ये, ये भी आप पढ़ लीजिएगा। Sovereignty and integrity of India, again जैसे कि हम सब जानते हैं कि भारत की सॉवरेनिटी, भारत की संप्रभुता हमारे लिए सबसे ऊपर है। कुछ भी ऐसा एक्शन आप नहीं कर सकते हैं या कुछ भी एक्सप्रेशन आप ऐसा नहीं दे सकते हैं जिससे भारत की सॉवरेनिटी या इंटीग्रिटी को खतरा आता हो। सो ये हमने यहाँ पे सारे ग्राउंड्स देखे। अल्टीमेटली हम कंक्लूड करते हैं कि भाई freedom of speech and expression एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अधिकार हमें मिला हुआ है और ये एक अनलिमिटेड अधिकार हमें नहीं मिलता है, ये कुछ लिमिटेशंस में बंधा हुआ अधिकार है जिसके ऊपर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट और वेरियस हाई कोर्ट्स ने कई सारी जजमेंट्स दी हैं। आई होप कि आपको ये सारा का सारा जो हमारा freedom of speech and expression का राइट है समझ आया होगा। अगले सेशन में फिर एक बार मिलेंगे। Till then thank you and have a great day ahead.